सुना है अमिताभ बच्चन ने अपनी NFT लॉन्च करने वाले हैं या लॉन्च कर दिया है। सलमान खान भी किसी ऐसी एप्लीकेशन में इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं जिसका नाम चिंगारी ऐप है। ये NFT क्या है, NFT से कैसे हम पैसे कमा सकते हैं और ये किसने लॉन्च किया है, NFT आखिर किस चिड़िया का नाम है, ये सब हम लोग इस video में जानेंगे। तो इस video में मेरे साथ में बने रहिए। आप लोगों को अगर ये video pasand आती है तो आप लोग इसे share karna बिल्कुल भी मत भूलिएगा। लाइक एंड सब्सक्राइब अगर आप करते हैं तो आप लोगों का प्यार मेरे साथ में हमेशा बना रहेगा। तो दोस्तों, आखिर अमिताभ बच्चन अपनी NFT लॉन्च करने वाले हैं। ये NFT क्या है? NFT Metaverse crypto 3.0 ये क्या है, किस चिड़िया का नाम है और ये एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड हैं? क्या ये इंटरनेट से रिलेटेड हैं? अगर इंटरनेट से रिलेटेड हैं तो यह आने वाले समय में इंटरनेट की दुनिया को हिला कर रखने वाली ऐसी काबिलियत रखते हैं। ये सारी चीज़ें कैसे काम करती हैं ये सब हम लोग जानते हैं। ये सब मैं पूरा आपको इस video में बताऊंगा, आप लोग ज़रूर सुनिएगा और ध्यान से सुनिएगा। स्किप करना है तो आप स्किप कर सकते हैं, video को छोड़ सकते हैं। अगर आपको इस video में बने रहना है तो आपको इसके बारे में पूरी की पूरी जानकारी मिलेगी। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि NFT क्या है, Non Fungible Token. ठीक है, इसे हम Non Fungible Token कहते हैं। इसका मतलब क्या होता है? तो सबसे पहले हमें जानना होगा कि फंजेबल क्या है। फंजेबल के बारे में अगर हम जानते हैं तो इसका अगर मैं एक, आपको एक उदाहरण देके समझाता हूँ कि आपके पास में अगर कोई एडिडास का शूज़ है और आपके दोस्त के पास में भी कोई एडिडास का शूज़ है, ठीक है, अगर वो एक दूसरे से आपस में, आप एक दूसरे से आपस में उस शूज़ को बदल लेते हो, ठीक है, उससे चेंज कर लेते हो, तो उससे क्या कोई फ़र्क पड़ता है? नहीं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ना ही उसकी वैल्यू में कोई फ़र्क पड़ता है, क्योंकि सेम चीज़ आपके दोस्त के पास में है और वही सेम चीज़ आपके पास में है। ठीक है, इसे हम फंजिबल ट्रांजैक्शन भी कहते हैं। नॉन फंजिबल ट्रांजैक्शन या नॉन फंजिबल क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि अगर मैं आपको एक एग्जांपल देकर समझाना चाहता हूँ कि आपके पास में कोई एक टी शर्ट है, आप टी शर्ट लेने गए बाज़ार से, आपने उस टी शर्ट को लिया, बट उसकी वैल्यू कितनी है, जो आपको दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये तक भी हो सकती है। लेकिन अगर उसी टी शर्ट को सचिन ने किसी स्पोर्ट्स में पहना हो, फिर उस टी शर्ट की या उस टी शर्ट पे सचिन की फ़ोटो बनी हुई है, तो उस टी शर्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? क्या आपको पता है? उस टी शर्ट की वैल्यू चार गुना, पाँच गुना, दस गुना या बहुत ज़्यादा हो जाएगी, करोड़ों में भी बिक सकती है, क्योंकि जो लोग उसकी वैल्यू समझते हैं वो उसको लेने के लिए भी तैयार हो जाएंगे। ठीक है, तो और ये अगर सचिन ने वर्ल्ड कप में पहना हो तो उसकी वैल्यू और ज़्यादा बढ़ जाएगी।
आप लोग समझ रहे होंगे जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। इसी तरह से अगर सचिन इस टी शर्ट को किसी को देना चाहते हैं तो ठीक है, अगर नहीं देना चाहते हैं तो वो अपना एक डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च करना चाहते हैं या अपना डिजिटल ओनरशिप किसी को देना चाहते हैं, जिसे हम NFT कहते हैं, non fungible token. Non fungible token क्या है? वो एक ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर आधारित होता है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, ठीक है, इसके बारे में आपने अगर सुना होगा, नहीं सुना होगा तो इसके लिए मैं एक video बनाकर या बनाऊंगा, जैसा आप लोग बोलेंगे और जैसे आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में डालेंगे ब्लॉकचेन के लिए एक video चाहिए तो मैं इस पर ज़रूर video बनाऊंगा। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या है, मोटा मोटा हम यहाँ पे जान लेते हैं। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, अगर मैं बात करता हूँ कि क्रिप्टो, जो लोग कहते हैं कि क्रिप्टो पर आधारित है, ठीक है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी जो है, क्रिप्टो जो है वो ब्लॉकचेन के एक सॉफ्टवेयर के कॉन्सेप्ट पर बनाया गया है। मतलब ब्लॉकचेन जो है उसका बाप है, ठीक है, वो उसको केवल यूज़ करने के लिए बनाया गया है। और एक मैं video की बात करता हूँ जो NFT video है, जो 48 करोड़ रुपए में बिका है, केवल 10 सेकेंड की वो वीडियो है, मात्र 10 सेकेंड की वीडियो। बट क्यों? क्योंकि वो NFT से रिलेटेड है। NFT आखिर क्या है, ब्लॉकचेन आखिर क्या है, ये ऐसी क्या टेक्नोलॉजी है? जैसे कि अगर आप लोग ध्यान में ध्यान देते होंगे, आपने अमेजोन से सामान मंगाया है या Q R code, Q R code का उपयोग होता होगा ना, तो उससे एक प्रोडक्ट की वेरिफिकेशन या प्रोडक्ट का स्पेसिफिकेशन पता चलता है, जिससे पता चलता है कि ये प्रोडक्ट अमेजोन से आया हुआ है, इस प्रोडक्ट की कॉस्ट क्या है, इस प्रोडक्ट का आईडी नंबर क्या है, इस प्रोडक्ट की पहचान की जाती है। सेम उसी तरह से एक NFT token होता है जिसका क्या बोलते हैं, कोई भी डुप्लीकेट नहीं बनाया जा सकता है, ठीक है। वो भी एक क्यूआर कोड की तरह ही काम करेगा। अगर किसी ने एक पेटेंट ले लिया है अपना, ठीक है, एक पेटेंट ले लिया है कि ये एप्पल जो है वो श्रीनगर से आया हुआ है और वो एप्पल जो है श्रीनगर का है, तो उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी और उसके पीछे एक पेटेंट लगा दिया गया है, तो उस एप्पल का क्या होगा, कॉस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगी और उसकी नकल कोई नहीं कर सकता है, उसको कोई दूसरा नहीं बना सकता है। सेम यही ब्लॉकचेन इसी पे आधारित है। इसके लिए मैं आपको फुल video बनाऊंगा, प्लस यहाँ पे आपको थोड़ा सा बस यही समझना है। तो NFT किस तरह से काम करती है ये सब हम लोग, तो ब्लॉकचेन इसी पे आधारित है, इसी तरह से काम करता है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप लोगों को।